नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। धनतेरस कब है और इस दिन अच्छे स्वास्थ्य के लिए भगवान धन्वंतरी जी की पूजा कैसे करेंगे, उनसे प्रार्थना कैसे करेंगे, तमाम बातें आज हम आपको विस्तार से बताएँगे कि धनतेरस कब है। देखिए, धन्वंतरी जी जो भगवान हैं उनकी पूजा आप कैसे करेंगे पहले ये समझ लीजिए। भगवान धन्वंतरी जो आयुर्वेद के भी देव हैं और अच्छे स्वास्थ्य का वरदान भी देते हैं, उनको प्रसन्न करने के लिए आप एक मिट्टी का, तांबे का या फिर कांसे का लोटा ले लीजिए। लोटे में उड़द की दाल और चावल बराबर मात्रा में मिक्स करके उसमें भर दीजिए और एक डली वाला नमक उसके ऊपर रख दीजिए। अगर आपको डली वाला नमक नहीं मिलता तो सेंधा नमक का भी एक छोटा सा टुकड़ा रख सकता है या फिर किसी भी चीज पर रखकर उसके ऊपर रख दीजिए। सरसों का तेल और यदि आप अगर जैसे कि ये जो चावल दाल और नमक रखा आपने, ये खिचड़ी बन गया, ठीक है। इस उपाय को आप सुबह-सुबह ही कीजिएगा और अच्छे स्वास्थ्य का वरदान इस दिन मिलता है, तो इस दिन ही आपको करना है और थोड़ा सा सरसों का तेल भी इसके ऊपर आपको रखना है, याद रखिए। करना क्या है, देखिए सुबह जल्दी उठिए, स्नान कीजिए और इस दिन लोटे को आप चावल दाल, उड़द की दाल चावल से भरिए। और एक और काम है, आप आपके घर में जितने बच्चे हैं, जितने बड़े बुजुर्ग हैं, सबके नाम से अलग-अलग लोटे में आप मिट्टी का लोटा ले लीजिए। कलश मिलता है मिट्टी का छोटा-छोटा, आप सब में भर के रख लीजिए जितने भी आपके घर में सदस्य हैं। और इसके बाद हर सदस्य के सर पर से उस लोटे को उतारिए जिसमें आपने चावल, दाल, नमक और सरसों का तेल डाला है। अब भगवान धन्वंतरी को प्रणाम कीजिए और कहिए कि अच्छे स्वास्थ्य आप लोगों का पूरा साल रखे, आपके परिवार को भी स्वस्थ रखे। और लोटा घर के बाहर, लोटा जो आपने भर के रखा हुआ है बाहर रख दीजिए। अब क्या करेंगे, आप हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए या फिर घर में सुंदरकांड का आप ऑडियो भी चला सकते हैं या महामृत्युंजय मंत्र तो घर में नहीं पढ़ना चाहिए, इसलिए आप घर के अंदर ओम हों जुंग सह इस मंत्र का जप करें या फिर ओम रुद्राय नमः इस मंत्र का जप कर सकते हैं। कम से कम आप 21 बार या 108 बार भी जप कर सकते हैं। अगर घर में कोई किसी व्यक्ति का स्वास्थ्य गड़बड़ है तब भगवान शिव के पास जाइए और शिवलिंग पास के किसी मंदिर में जा सकते हैं। शिवलिंग का के ऊपर गन्ने का रस अर्पित कीजिए और अगर गन्ने का रस ना मिले तब जल में थोड़ा सा गुड़ डालकर अर्पित कर दें।
आप चाहें तो कच्चा दूध भी अर्पित कर सकते हैं, दूध में चावल वगैरह मिक्स करके, नहीं तो सबसे अच्छा रहेगा जल में आप गुड़ डालकर अर्पित कर दें। एक छोटा सा और उपाय कर सकते हैं, जैसे आपके घर में कोई सदस्य लंबे समय से बीमार है, अब स्वास्थ्य में सुधार नहीं हो रहा, दवाइयाँ असर नहीं कर रही, तब आप एक लोटा में थोड़ा सा दूध लीजिए, कच्चा दूध, उसमें थोड़ा सा चावल डालिए, थोड़ा सा डालना, ज़्यादा नहीं, एक चुटकी भर डालिए, थोड़ी सी उड़द की दाल डाल दीजिए, अगर साबुत मिल जाए, जिसमें उड़द की दाल साबुत का मतलब कवर लगा हुआ, काले काले कवर होते हैं उसमें, छिलका जिसको कहते हैं, और उसको मिक्स कर उसमें डाल दीजिए लोटे में दूध में, और फिर शिवलिंग पर अर्पित कर दीजिए। ओम रुद्राय नमः का जप कीजिए। ऐसा करने से स्वास्थ्य की हर मुश्किल समस्या समाप्त हो जाती है। जो व्यक्ति बीमार है उनके हाथ से वो लोटा छुला लीजिएगा, फिर आप जाकर शिव जी के मंदिर में अर्पित कराइएगा। तो ये उपाय आप कर सकते हैं, अच्छे स्वास्थ्य का वरदान मिलता है। और इस दिन धन्वंतरी जी का प्रणाम करके उनका आपको प्रयोग करना है, शिव जी का आशीर्वाद लेना है ताकि स्वास्थ्य की कोई समस्या ना हो, अगर स्वास्थ्य में समस्या है वो दूर हो जाए। ये तो बहुत छोटा सा प्रयोग है, अगर आप कुछ नहीं भी करते हैं तो कम से कम ओम होंग जुंग सह इस लघु मृत्युंजय मंत्र का जप कर सकते हैं, या फिर घर में सुंदरकांड का ऑडियो ही चला दीजिए। ठीक है। अब देखिए, इस दिन जरूरतमंद व्यक्ति को दान भी किया जाता है। दान करने से आपके ऊपर जो भी नकारात्मक प्रभाव है वो कम, कम हो जाता है, और दान लेने वाला जो होता है देने वाले से श्रेष्ठ होता है। तो प्रणाम उनको जरूर कीजिएगा जिनको भी आप दान देते हैं, प्रेम से दीजिएगा, ये नहीं कि दूर से फेंक के दे दिए, ऐसा नहीं करना, जो भी दान कीजिए। और अब देखिए, सवाल ये है कि 30 अक्टूबर को या 31 अक्टूबर को किस दिन आप मनाएंगे धनतेरस और माँ लक्ष्मी भगवान कुबेर की पूजा आप धन धनतेरस के दिन करेंगे। वैसे तो आप अगर इस दिन एक मंत्र है जिसका जप करें तो माँ लक्ष्मी बहुत प्रसन्न होती हैं, और माँ लक्ष्मी जब प्रसन्न हो जाएं तो फिर कहने ही क्या है। आप चाहें तो इस दिन शाम के समय जब आप पूजा कीजिएगा तब एक छोटा सा काम कीजिएगा। क्या करेंगे आप, पंचमेवा जरूर घर लेकर आइएगा। धनतेरस के दिन बहुत सारी वस्तुओं का खरीदारी किया जाता है और उनमें से एक होता है पंचमेवा। पंचमेवा का खरीदारी करना अति शुभ होता है, और पंचमेवा से आप चाहें तो 108 आहुतियां भी डाल सकते हैं माँ लक्ष्मी के नाम से, लेकिन उतना ना करके आप इस दिन खरीद कर लाइए। माँ लक्ष्मी की पूजा में दीपावली के दिन जितनी वस्तुओं की आवश्यकता होगी वो आप धनतेरस के दिन ही खरीद कर लाएंगे। जैसे कि भगवान गणेश माँ लक्ष्मी की मूर्ति, मिट्टी का कलश, बतासा, खील, लड्डू, गुलाब के पुष्प, धनिया, नमक, झाड़ू, तमाम चीजें, शंख, कौड़ी, और गोमती चक्र, इसके साथ लाल गुंजा खरीदना मत भूलिएगा। ये तमाम जो वस्तु माँ लक्ष्मी की पूजा में, दीपावली की पूजा में लगेगा, उसकी खरीदारी धनतेरस के दिन ही किया जाता है। तो मेष राशि वालों, आप देखिए, आपके लिए इस धनतेरस तांबे का बर्तन खरीदना अति शुभ होगा और तांबे के बर्तन में हरी मूंग की दाल खरीद कर तांबा का बर्तन खरीदिएगा धनतेरस के दिन और उसमें हरी मूंग का दाल डाल दीजिएगा और फिर उसको दान कर दें। जो वृषभ वाले हैं, आप एक स्टील का बर्तन ले लीजिए, कुछ भी ले सकते हैं और उसमें दूध थोड़ा सा भरिए, पास के किसी भी मंदिर में रखाइए, अगर कोई दान लेने वाला नहीं मिलता है तो ठीक है। आप इस दिन चांदी भी धारण कर सकते हैं, आपके लिए उत्तम रहेगा। चांदी की एक आप रिंग पहन सकते हैं, अंगूठी, गले में चैन, आपके लिए बहुत सुंदर रहेगा। जो मिथुन राशि वाले हैं, आपके लिए देखिए, तांबे की कोई वस्तु अगर खरीद कर लाएँ और उसमें हरी मूंग की दाल डालें तो अच्छा है, आप घर में लाकर रख सकते हैं। जो कर्क वाले हैं उनके लिए देखिए, चावल का दान आप कीजिए किसी बर्तन में, या फिर आप स्टील की भी वस्तु घर ला सकते हैं। अब देखिए कर्क राशि वालों, आपके लिए घर के बड़े बुजुर्गों के लिए कुछ ना कुछ जरूर खरीदना चाहिए। आप पीतल का भी कोई वस्तु खरीद सकते हैं या किसी किसी भी धातु का, पर सिर्फ अल्मोनियम प्लास्टिक की वगैरह मत लीजिएगा, ये सही नहीं रहेगा। जो सिंह वाले हैं, आपको इस दिन पीतल की वस्तु ही खरीदना है और कन्या वालों को आप धनतेरस के दिन कुत्ते को कुछ खिला दीजिएगा और तांबे का बर्तन घर जरूर लिया गया, उसमें दाल रखकर अगर आप तांबे के बर्तन ला, लाते हैं, उसमें दो चार दाने दाल के रखकर उसके ऊपर आप दीपक जलाते हैं शहद डालकर, तो बहुत उत्तम रहेगा। या आप एक बर्तन ही सही पर खरीद कर ले आइएगा। अब देखिए जो तुला राशि वाले, तुला राशि वालों, आपको तांबे का बर्तन ही लाना है और आप मिठाई भी ला सकते हैं इस दिन खरीद कर, और चाहें तो दान भी कर सकते हैं। सोना चांदी वगैरह भी आप खरीद सकते हैं, आपके लिए दिक्कत नहीं है, लेकिन एक झाड़ू आप जरूर खरीदिएगा, आपके लिए बहुत उत्तम रहेगा। आप पास के किसी मंदिर में झाड़ू लगाइए और वहीं पर छोड़कर भगवान को प्रणाम करके चले आइएगा। और याद रखिए, जोड़े की संख्या में झाड़ू नहीं खरीदना, एक या फिर तीन की संख्या में खरीदना है। जो वृश्चिक वाले हैं, देखिए आपको इस धनतेरस के दिन स्टील की कोई कटोरी और मिश्री, मखाने, पंचमेवा कुछ लेकर आ जाना है स्टील के। और जब भी कोई बर्तन खरीद कर लाते हैं ना, खाली बर्तन मत लाइएगा, तो आपको इसके लाभ मिलेंगे। धनु राशि की बात करते हैं। देखिए आपके लिए दान वैसे तो आपके लिए समय थोड़ा ठीक है, लेकिन फिर भी आप चाहें तो पीतल का बर्तन दान कर सकते हैं, लेकिन आप एक पीतल का बर्तन खरीद कर ज़रूर लाइए। आप चाहे तो कि दीपक ही ला सकते हैं, पास के किसी मंदिर में दे आइएगा, आपके लिए उत्तम रहेगा। और हल्दी का गांठ ज़रूर खरीद कर लाइएगा इस धनतेरस के दिन। बात करते हैं मकर राशि की। देखिए मकर वालों, आपको उड़द की दाल का दान करना है और इस धनतेरस के दिन याद रखिए आप सरसों का तेल खरीद कर मत लाइएगा, यह अच्छा नहीं रहेगा। कोई मीठी वस्तु ले आइए, बर्फी वगैरह ला सकते हैं, आपके लिए उत्तम रहेगा। कुंभ राशि, कुंभ राशि वालों, आपको जो लोग मेहनत मजदूरी करते हैं उनको दान करना चाहिए, जैसे छाता है, कपड़ा है, कुछ ना कुछ खाने पीने की वस्तु है। और धनतेरस के दिन झाड़ू जरूर खरीदिएगा और इसी झाड़ू से आपको दीपावली के दिन घर में झाड़ू लगाना है। याद रखिए एक या तीन की संख्या में लेना है। जो मीन राशि वाले हैं, अब देखिए ये समय भाग दौड़ का है, साढ़े साती चल रही है, तो ऐसे में आपके लिए सबसे उत्तम रहेगा कोई, जैसे माँ लक्ष्मी गणेश जी की आप पूजा तो करेंगे ही, उनके लिए भगवान के लिए वस्त्र खरीद कर जरूर लाइएगा, आपके लिए अच्छा रहेगा। और साथ ही एक चांदी की वस्तु भी ले आए तो उत्तम रहेगा इस धनतेरस के दिन। तो धनतेरस की पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा और किस दिन मनाएंगे धनतेरस? देखिए 29 अक्टूबर की सुबह दस बजकर इकतीस मिनट पर त्रयोदशी तिथि शुरू हो जाएगा और 30 अक्टूबर की दोपहर एक बजकर पंद्रह मिनट पर समाप्त होगा। प्रदोष काल शाम पाँच बजकर अड़तीस मिनट से आठ बजकर तेरह मिनट तक रहेगा और 29 अक्टूबर की सुबह से ही आप शॉपिंग कर पाएंगे। शुभ मुहूर्त हमने विस्तार से दे दिया है, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, इसी अनुसार खरीदारी करें। हम आपसे विदा लेते हैं, धन्यवाद। प्लीज लाइक कर, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें।